आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें एक प्रश्न दिया हुआ है। देखिए प्रश्न हमारा इस प्रकार से है, गॉसे के स्पर्धी अपवर्जन नियम, इसको हम बोलते हैं गाइस Competitive Exclusion Principle को उदाहरण सहित समझाइए। तो आइए हम इस प्रश्न के बारे में देख लेते हैं। देखिए गॉसे हमारे जो साइंटिस्ट थे उन्होंने अपवर्जन का एक नियम दिया था और उन्होंने ये कहा था कि जो सीमित संसाधन होते हैं, इनके नियम के बारे में हम आपको बता दें पहले। सर्वप्रथम इन्होंने एक नियम दिया था, उन्होंने कहा था कि सीमित अगर संसाधन होंगे तो उसमें अगर दो प्रजातियां सीमित क्या है, संसाधन है, और अगर उसमें दो प्रजातियां क्या कर रही हैं, स्पर्धा कर रही हैं, क्या कर रही हैं, दो प्रजातियां स्पर्धा कर रही हैं, तो उनकी जो स्पर्धा होगी वो अनंत काल तक नहीं चल सकती। मतलब जो दो प्रजातियां हैं उनकी क्या है, स्पर्धा होगी उनके बीच सीमित संसाधनों की। यहाँ पर गाइज ये वर्ड हमेशा याद रखिएगा, यहाँ पे संसाधन की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे सीमित संसाधन की बात हो रही है, ठीक है। तो अगर वहाँ पर क्या होगा कि दो प्रजातियों के बीच स्पर्धा होगी तो उनकी जो स्पर्धा है वो जो है अनंत काल तक एक साथ नहीं रह सकती। कहने का मतलब है कि ज़्यादा टाइम तक नहीं चल सकती। अब इसको जब ये नहीं चल सकती है और फिर इसमें क्या होगा, अनंत काल तक नहीं चल सकती। तो अब, अब इस स्पर्धा के अंतर्गत होता क्या है, यहाँ पर देखिए डार्विन का लॉ भी थोड़ा सा फॉलो होता है कि डार्विन ने क्या कहा था कि हमारी जो जातियां हैं, स्ट्रगल होता है, उनमें कंपटीशन होता है, जीवन का संघर्ष होता है। अब जैसे स्पर्धा होगी तो संघर्ष होगा, इसमें क्या होगा, जो हमारी दुर्बल प्रजातियां हैं, क्या है, दुर्बल प्रजातियां, वो क्या हो जाती हैं, वो हमारी हो जाती हैं विलुप्त। दुर्बल प्रजातियां हैं वो क्या हो जाएंगी, नष्ट हो जाएंगी, विलुप्त हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि स्पर्धा में हमेशा जो प्रबल प्रजातियां होती हैं वो क्या कर जाती हैं, अपना नेचर के साथ या वातावरण के साथ अनुकूलन कर जाती हैं। तो दुर्बल प्रजातियां क्या हो जाएंगी, समाप्त हो जाएंगी। तो अपवर्जन ने एक रूल ये दिया था, अपवर्जन जैसा कि नाम से दिखाई दे रहा है गाइस, अपवर्जन का मतलब होता है कि एक डाइवर्जन या एक रास्ता खोज लेना। अगर अपवर्जन नियम ये कहलाता है कि अगर सा, सा, साधन जो सीमित है या सीमित संसाधन है उनमें क्या करें, कोई दूसरा रास्ता ढूंढ लें। हम क्या कर लें, संसाधनों में सामान्यीकरण कर लें। क्या कर लें, संसाधनों में, में थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं इसको, संसाधनों में सामान्यीकरण कर लें अगर, तो क्या हो जाएगा, सामान्यीकरण कर लें कर लें तो क्या हो जाएगा? तो दोनों ही जातियाँ क्या करेंगी? दोनों ही जातियाँ, दो प्रजातियाँ आराम से वास कर सकती हैं, जीवित रह सकती हैं। जो हमारी दोनों ही प्रजातियाँ हैं वो क्या करेंगी? जीवित रहेंगी। इसमें किसी भी प्रजाति का विलुप्त होने का या नष्ट होने का खतरा नहीं होगा। तो ये हमारा क्या है? अपवर्जन का नियम है। अब देख लेते हैं इसके उदाहरण के बारे में, थोड़ा सा और ऊपर ले लेते हैं इसे। अब इसका हम उदाहरण देख लेते हैं गाइस। इसका उदाहरण इन्होंने एक समझाया था कि तो गाइस इसमें उदाहरण के लिए इन्होंने जो पक्षी की एक प्रजाति ली थी, पक्षी की एक प्रजाति थी, कौन सी थी हमारी? एक फुदकी पक्षी। क्या है? फुदकी। ये एक पक्षी है गाइस, और इसकी जो स्पीसीज होती है हम इसको बोलते हैं बार्बलर। क्या बोलेंगे? बार्बलर। ये क्या थी? ये जो फुदकी है ये क्या है? ये एक पक्षी है, और इस पक्षी की कम से कम पाँच प्रजातियाँ, कितनी? पाँच प्रजातियाँ एक ही वृक्ष पर रहती थी। वो कैसे रहती थी हम बता देते हैं आपको अभी। पाँच प्रजातियाँ एक ही वृक्ष पर स्थित थी, एक ही वृक्ष पर स्थित थी। और वो कैसे रहती थी? देखिए इन्होंने अपवर, जो अपवर्जन का इन्होंने लॉ बताया था, इन्होंने ये कहा था कि अगर हम अपनी आदतों में थोड़ा सुधार कर लें, जैसे कि भोजन की जो हैबिट है, खाना, अब कोई भी जीव कितने बजे खाना खा रहा है या उसकी क्या नीड है, उसको अगर थोड़ा सा डाइवर्जन कर लें, जैसे कि एक पक्षी ने सुबह खाया, एक ने शाम को खाया, तो इस तरह से उन्होंने क्या किया, भोजन वाला एक उदाहरण लेके, जैसे भोजन की उसकी जो आवश्यकता होती है वो थोड़ा सा अगर उसमें अपवर्जन हो जाए या डाइवर्जन हो जाए तो उससे क्या होगा, भोजन की आवश्यकता की पूर्ति होती रहेगी। और इस तरह से इसमें जो पाँचों प्रजातियाँ थी पक्षी की, वो भोजन की आवश्यकता को पूरा कर पाई और वो आज भी उस एक ही पेड़ पर बिना स्पर्धा के जीवन व्यतीत कर रही हैं। तो ये क्या था, ये इसका एक एग्जाम्पल था जिसे हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया फुदकी पक्षी का। अब देख लेते हैं हमारा क्या था ये, इसकी जो हमने डेफिनेशन थी, नियम था अपवर्जन का, वो भी बता दिया आपको। तो गाइज ये था हमारा आज का प्रश्न। आई होप आप समझ गए होंगे। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।